Hello guys, welcome to back my YouTube channel. तो चलिए गाइस, आज हम आपके लिए इस वीडियो में लेके आए हैं चार इंची PVC pipe फिटिंग को, और आज हम आप बताने वाले हैं कि इस वीडियो में इस चार इंची फिटिंग्स की प्राइस के बारे में और इनके यूसेज के बारे में, इनके नेम्स को। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और इस वीडियो में सारी इस चार इंची PVC फिटिंग्स की इन्फॉर्मेशन को जान लेते हैं कि इनका यूज़ कहाँ पर किया जाता है और इनकी मार्केट में क्या-क्या प्राइस रहती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर देना है ताकि हम इस तरह की नई नई अपडेट्स आप तक पहुंचा सके। लाइक एंड कमेंट्स करके बताना ना भूले कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जैसे आप देख रहे हैं कि चार इंची फिटिंग्स में कई प्रकार की फिटिंग्स हमने लेके आया हुआ है एंड आज हम इनके सारे नाम्स को, नेम्स को बताने वाले हैं। जैसे आप देख रहे हैं कि ये कुछ इस तरह का दिखाई देने वाला ये नाली ट्रैप कहलाता है एंड हमने इनकी सारी पर्सनली वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड करके रखा हुआ है एंड उनकी सारी इन्फॉर्मेशन को देके रखा हुआ है। तो आप हमारे चैनल पे जाके उन वीडियोस को भी वॉच कर सकते हैं। ये देख पा रहे हैं ये नाली ड्राप है, नाली ट्रिप कहा जाता है इसे। ये चार इंची का नाली ट्रिप है। इसे वॉशरूम में लगाया जाता है, किचन में लगाया जाता है, जिससे कि चैम्बर का काम ये नाली ड्राप करता है। एंड ये देख पा रहे हैं ये चार इंची टी कहलाती है। चार इंची टी मतलब 110 एम एम का मतलब चार इंची कहलाता है ये। तो ये आपको भारत कंपनी में मिल जाती है, जो कि देख पा रहे हैं ये ढाई के जी की टी है। ये इस तरह से लपक जाती है। ये लपकने वाली ढाई इंची की टी है, मतलब ये थोड़ी नाजुक टी है। एंड अगर इससे अच्छी क्वालिटी की, बेस्ट क्वालिटी की लेना चाहते हैं आप तो इस तरह की ये फोर के जी की टी को भी ले सकते हैं। देख पा रहे हैं ये काफ़ी हेवी और मजबूत है। ये प्लास्टो की एग्रीकल्चर में यूज़ किए जाने वाली फिटिंग है एंड ये सारी फिटिंग्स एग्रीकल्चर में भी इनका यूज़ किया जाता है। तो आप हार्डवेयर शॉप में इन सारे चिल्लर्स आइटम्स को रख सकते हैं, क्योंकि ये सारे आइटम्स में काफ़ी अच्छी प्रॉफिट है एंड इनकी जो मार्केट प्राइस रहती है ये भी हम बताने वाले हैं। ये देख पा रहे हैं ये कॉवेल कहा जाता है, इसे कावेल कहा जाता है। इस कॉवेल को गैस पाइप में लगाया जाता है, जैसे कि गडर के पाइप को निकाला जाता है बाहर, उस गडर के पाइप में इस कावेल को लगाया जाता है। एंड ये जो देख पा रहे हैं एंड केप, ये एंड केप कहलाती है। ये ढक्कन को एंड केप कहा जाता है। ये आजकल थ्रेड में भी मार्केट में अवेलेबल हो जा रहा है, जो कि चार इंची की thread M T F T जो आपको मार्केट में मिल रही है, इन इनके साइज़ के ढक्कन को भी बनाया जा रहा है। इस ढक्कन को पानी को सारा बंद करने के लिए यूज़ किया जाता है, पाइपलाइन को बंद करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। एंड ये देख पा रहे हैं ये एफ टी कहलाती है, फीमेल टाइप थ्रेड सिस्टम कहलाती है। तो इसका यूज़ पाइपलाइन में किया जाता है, जैसे कि इस एम टी को अगर पाइपलाइन को जोड़ना है, एक में एक से अगर थ्रेड वाली पाइपलाइन बनानी हो तो पाइप के एक लास्ट भाग में इसे एक और से प्लेन भाग मिलता है आपको एंड एक और से थ्रेड वाला चूड़ी वाला भाग मिलता है। तो आपको इस प्लेन भाग को पाइप में सॉल्वेंट्स को लगाते हुए लगा देना है एंड इस एफ़ टी थ्रेड को भी आपको PVC pipe में चार इंची में लगा देना है, जो कि देख पा रहे हैं इसके ऊपर 110 mm के साइज़ को लिखा हुआ है। ये प्लास्टो की फिटिंग है, ये पूरी फोर के जी में ये फिटिंग है। ये इस तरह से पाइप को अगर थ्रेड सिस्टम बनाना हो, थ्रेड वाली पाइपलाइन बनाना हो तो इसका यूज़ किया जाता है एम टी और एफ़ टी का। एंड ये देख पा रहे हैं ये सॉकेट ये ढाई के जी में मार्केट में अवेलेबल हो जाता है, चार इंची का है। देख पा रहे हैं इसके ऊपर ढाई के जी लिखा हुआ है, एक सौ दस एम एम ढाई के जी। ये पतला है काफ़ी, ये ढाई के जी का है। एंड ये फोर के जी का कपलर कहलाता है। से काफ़ी प्रेस करने के बाद भी ये दब नहीं रहा है। ये पायल मतलब प्लास्टो कंपनी का ही ये भी आइटम है। ये देख पा रहे हैं चार इंची से तीन इंची के बनाने के लिए ये साइज़ को भी रेड्यूसर टाइप बनाया गया है, इसे रेड्यूसर कहा जाता है। इस रेड्यूसर का यूज़ पाइपलाइन को बड़ी से छोटी करने में एंड छोटी से बड़ी करने में इसका यूज़ किया जाता है। ये चार इंची टी है एंड ये जो चार इंची एल्बो है नाइन्टी डिग्री का, ये आपको फोर्टी फाइव डिग्री में भी अवेलेबल हो जाता है, जो कि ये पूरा इस तरह मुड़ा हुआ है। ये 90 डिग्री में मुड़ा हुआ है एंड इसमें 45 डिग्री इस तरह का मुड़ा हुआ रहता है, यू इस तरह का, तो वो भी आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। एंड इसका यूज़ जैसे कि रेन वाटर का पानी को नीचे उतारने के लिए भी किया जाता है। रेन वाटर की पाइपलाइन जो रहती है उसमें इसका यूज़ किया जाता है पाइपलाइन को मोड़ने में। 90 डिग्री में अगर पाइपलाइन को मोड़ना हो तो इसका यूज़ किया जाता है। एंड हमने ये जो सारे चिल्लर्स आइटम्स है, इन सारे पीवीसी के चार इंची चिल्लर्स आइटम्स की वीडियो हमारे इसी चैनल पे पर्सनली अपलोड करके रखा हुआ है। आप हमारे चैनल पे जाके इन सारे आइटम्स की वीडियो को वॉच कर सकते हैं एंड इनकी सारी इन्फॉर्मेशन को ले सकते हैं कि इनका यूज़ कहाँ किया जाता है एंड इनकी मार्केट में क्या प्राइस रहती है। चलिए इनकी प्राइस की बात कर लेते हैं कि इनकी मार्केट में क्या प्राइस रहती है। ये सारे प्लास्टो के काफ़ी हेवी आइटम्स है। अगर इनसे आपको इस तरह की भारत कंपनी के, ये जो भारत कंपनी है, इस कंपनी के अगर फिटिंग्स को लेना चाहते हैं तो इससे बहुत कम प्राइस में मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। जो ये चार इंची का नाली ट्रिप आपको प्लास्टो का मिलता है, देख पा रहे हैं इसके ऊपर इसके साइज़ को भी लिखा हुआ है एक सौ दस एम एम। अगर ये लेना चाहते हैं आपको तो वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। इसे चेम्बर का काम करता है, पाइपलाइन में इसे लगाया जाता है, जो कि वॉशरूम के पानी को बाहर निकालने में, नहाने वाले गंदे पानी को बाहर निकालने में, किचन में लगे सारे सिंक के गंदे पानी को बाहर निकालने में इसका यूज़ किया जाता है। एंड ये जो एम टी और एफ टी दिखाई दे रही है आपको, ये नाइन्टी से हंड्रेड रुपीज़ में मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। एंड इनकी प्राइस में थर्टी से फोर्टी रुपीज़ का अंतर आता है नाइन एम टी और एफ टी की। एंड ये जो रेड्यूसर देख रहे हैं आप चार बाई तीन का, इसके ऊपर देख रही है, ये साइज को भी लिखा हुआ है सिक्स के जी का ये। ये सारी fitting six K G four K G में अवेलेबल है, बस ये ही ढाई के जी में अवेलेबल है। एंड ये जो भारत का टी है, ये ढाई के जी में है। बाकी सारी फिटिंग सिक्स के जी में है। देख पा रहे हैं इसकी थिकनेस काफ़ी अच्छी है और मज़बूत है। ये 110 एम एम इंटू नाइन्टी एम एम मतलब ये बड़ी पाइपलाइन से छोटी पाइपलाइन एंड छोटी पाइपलाइन से बड़ी पाइपलाइन में इसका यूज़ किया जाता है। ये आपको मार्केट में एट्टी रुपीज़ में मिल जाता है। एंड ये जो सॉकेट है, ये सिक्स के जी का सॉकेट है वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ में अवेलेबल हो जाता है। ये सारी प्लास्टो की फिटिंग है, हेवी फिटिंग। एंड ये जो दिखाई दे रहा है आपको, ये सिक्सटी रुपीज़ में मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। एंड ये जो एल्बो दिखाई दे रहा है आपको, ये नाइन्टी रुपीज़ में अवेलेबल हो जाता है, सिक्स के जी का एक सौ दस एम एम प्लास्टो कंपनी का ये भी एल्बो है। एंड जो एंड कैप दिखाई दे रही है आपको, ये सेवेंटी रुपीज़ में मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। ये काबिल, ये फोर्टी रुपीज़ में आपको अवेलेबल हो जाती है। ये फोर के जी की काबिल है। एंड ये टी की बात कर लेते हैं हम तो ये टी आपको एक सौ दस रुपये से नाइन्टी रुपीज़ से वन हंड्रेड टेन रुपीज़ मतलब नब्बे रुपये से एक सौ दस रुपये के बीच में आपको मार्केट में मिल जाती है। और ये जो भारत की फिटिंग की बात की जाए तो ये आपको फिफ्टी रुपीज़ में मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। तो आप जान सकते हैं कि भारत की फिटिंग में और इस प्लास्टो की फिटिंग में कितना अंतर है और इनकी क्वालिटी में भी कितना अंतर है। और इनकी मार्केट प्राइस भी बता दिया हमने और इनकी होलसेल प्राइस जानना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके इनके सारे नाम के हिसाब से प्राइस पूछ सकते हैं। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी समझ में आ गई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। आप इसी तरह की hardware and plumbing related videos हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं एंड उनकी सारी इन्फॉर्मेशन को ले सकते हैं। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.